अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज हम पढ़ने जा रहे हैं ए पोएम पार्टीशन, जो कि हिंदू मुस्लिम सेपरेशन के मुतल्लिक है। ये पोएम लिखी है WH Auden ने। WH Auden पैदा हुए थे 21 फेब 1907 में और इनकी डेथ हुई थी 29 सितंबर 1973 में। ये इंग्लैंड में पैदा हुए थे और ये एक इंग्लिश पोइट थे, प्ले राइट थे और एक क्रिटिक भी थे। इनकी जो पोइट्री है उसके जो थीम्स हैं वो हैं politics, moral, love, religion, bureaucracy. और हमारी ये पोएम पार्टीशन भी पॉलिटिक्स के रिलेटेड है। और इसके इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं the unknown citizen, in the memory of W B Yeats. अब हम अपनी पोएम को देखते हैं पार्टीशन। इसका टाइटल ये शो कर रहा है कि दो चीज़ों की डिवीजन हो रही है। दो चीज़ों की डिवीजन किस किस की हो रही है इसमें? इंडिया डिवाइड हो रहा है पाकिस्तान और इंडिया में। ये एक पॉलिटिकल पोएम है और इसको 1966 में लिखा गया था और ये पब्लिश हुई थी आर्डन की कलेक्शन में 1969 की। और ये एक्चुअली था क्या, इसका बैकग्राउंड क्या है पोएम का, ये WH Auden ने क्यों लिखी थी? एक्चुअली 1947 में ये सीन हुआ था कि वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन थे जो इंडिया के, उन्होंने क्या किया था कि ब्रिटिश मैन था, एक लॉयर था ब्रिटिश रेडक्लिफ, उसको लेटर लिखा था कि इंडिया में आओ और इसकी डिवीजन करनी है, इसको पाकिस्तान और इंडिया में डिवाइड करना है और हमारे पास टाइम नहीं है, बस 5 से 7 हफ्ते हैं, इन 5 से 7 हफ्तों में इसको डिवाइड कर देना है। और ख़ुद वो इस सारे मामले से साइड पे हो गया था। उसको बुला के लॉयर को, जिस बंदे ने इस ज़मीन को कभी देखा तक नहीं था पहले, उसको बुलाया और उसको बोला कि तुमने इस यहाँ पे पार्टीशन करनी है। और इस पार्टीशन की वजह से बहुत ज़्यादा हिंदू और मुस्लिम ने सफ़र किया था। और WH Auden जो है वो इसको क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं। WH Auden का जो इंटरेस्ट है वो पॉलिटिक्स में था, मतलब वो पॉलिटिकल पोएम्स लिखते थे, इस वजह से उन्होंने यहाँ पे भी क्रिटिसाइज़ किया है इस मेथड को, ये कैसा हार्श मेथड है डिवीजन का। इसकी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन देखते हैं। Unbiased at least he was when he arrived on his mission. Having never set eyes on the land, he was called to partition. यहाँ पे रेडक्लिफ की बात हो रही है जिसको वायसराय ने लेटर लिखा था और वो लेटर एक्सेप्ट करके तो यहाँ पे आया है उस लैंड पे जहाँ पे इस, ये पहले कभी भी नहीं था आया। इसको एक मिशन के लिए यहाँ पे बुलाया गया और मिशन क्या आया, पाकिस्तान और इंडिया बनाना है, मतलब इंडिया को डिवाइड करना है पाकिस्तान और इंडिया में। Between two peoples fanatically at odds with their different diets and incompatible gods. Radcliffe ऐसे लोगों के दरमियान में आया है जो बिल्कुल एक दूसरे से डिफरेंट हैं, इनकी डाइट का डिफरेंट है और इवन इनके गॉड्स भी डिफरेंट हैं, मतलब हिंदू और मुस्लिम। हिंदूज वेजिटेरियन होते हैं और मुस्लिम जो है वो नॉन वेजिटेरियन होते हैं और इनके गॉड्स भी डिफरेंट हैं। मुस्लिम जो है वो अल्लाह को मानते हैं और वो इंडियन जो होते हैं वो भगवान को मानते हैं, वो बुत की पूजा करते हैं। Time they had briefed him in London is short. जब रेडक्लिफ अभी लंदन में था तो लॉर्ड माउंटबेटन ने उसको बताया था कि टाइम जो है ना वो बहुत शॉर्ट है, मतलब उसके आने से पहले उसको बता दिया था कि टाइम शॉर्ट है, जो सेपरेशन है वो जल्दी करनी है, पार्टीशन जल्दी करनी है। It's too late for mutual reconciliation और रैशनल डिबेट। अब जो है वो बहुत ज़्यादा देर हो गई हुई है, अब जो है इसका बैठ के सोल्यूशन नहीं निकाला जा सकता और ना इस टॉपिक पे बात की जा सकती है।
The only solution now lies in separation. Lord Mountbatten ने उसको कहा है कि अब जो सोल्यूशन बचा है वो सिर्फ और सिर्फ सेपरेशन है, इसके अलावा कोई भी सोल्यूशन नहीं बचा, अब बैठ के इस पर बात भी नहीं की जा सकती। The Viceroy thinks as you will see from his letter. अब WH Auden जो है वो क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं वायसराय की थॉट्स को कि वायसराय जो क्या सोच रहा था उस टाइम पे जब उसने लेटर लिखा था। वो कह रहे हैं कि इसके लेटर से ये बात देखी जा सकती है that the less you are seen in his company the better, मतलब तुम मुझसे जितना कम मिलोगे ना तो उतना ही बेहतर होगा। वायसराय उसको कहते हैं कि तुम मुझसे जितना कम मिलोगे ना उतना ही बेहतर होगा, मतलब मुझसे ना मिलो। वो खुद को इस सारे मामले से अलहदा कर रही है। So we have arrange to provide you with other accommodation. We can give you four जजेस, टू मुस्लिम एंड टू हिंदू। हमने तुम्हें सारी चीज़ें देने का इंतज़ाम कर लिया है, मतलब तुम मुझसे ना मिलो, उसके आने से पहले ही उसकी सारी चीज़ों का इंतजाम कर लिए और हम तुम्हें जो है चार जजेस देंगे, टू मुस्लिम देंगे, टू हिंदूज देंगे। To consult with but the final decision must rest with you. आगे से वायसराय उसको कहते हैं कि तुम उनसे मशवरा ले सकते हो, हिंदू और मुस्लिम जजेस जो उनसे मशवरा ले सकते हो, लेकिन फाइनल डिसीजन जो है ना वो तुम्हारा होना चाहिए। यहाँ पे आता है सुपीरियॉरिटी का थीम, मतलब हिंदू और मुस्लिम की सेपरेशन होनी है तो वो जो है फाइनल डिसीजन नहीं ले सकते। फाइनल डिसीजन ले रहा है एक बाहर का बंदा आके, इंग्लैंड का बंदा आके तो फाइनल डिसीजन ले रहा है मुस्लिम और हिंदू की जो फेट है उसको डिसाइड कर रहा है। Shut up in the lonely mansion with police night and day, patrolling the gardens to keep the assassins away. उसने आते ही अपने आप को एक बड़े से बंगले में बंद कर लिया और पुलिस उसकी दिन रात हिफाजत कर रही है। मतलब यहाँ पे आके उसको ये भी मसला है कि उसको ख़तरा है, उसको सिक्योरिटी चाहिए। He got down to work, to the task of settling the fate of millions. वो आते ही अपने काम पे लग गया जिसमें उसने मिलियंस की फेट को डिसाइड करना है। The maps at its disposal were out of date and the census returns almost certainly incorrect. और जो उसको इंडिया का मैप दिया गया था वो भी पुराना था और जो उसको रिकॉर्ड्स दिए गए थे वो भी सारे के सारे इनकरेक्ट थे। एक बंदे को बाहर से बुलाया और जिसने इस ज़मीन को पहले कभी देखा भी नहीं है, वो पहली बार इस ज़मीन को देख रहा और उसको एक आउट ऑफ डेट मैप पकड़ा दिया और उसको सारे रिकॉर्ड जो है वो भी गलत दे दिए और बोला गया कि पाँच से सात हफ्ते में इसकी पार्टीशन कर दो। But there was no time to check them, no time to inspect contested areas. अब रेडक्लिफ के पास इतना भी टाइम नहीं है कि वो जाके उन एरियाज़ को चेक कर सके या मैप को चेक कर, कर सके या मैप को चेक कर सके वो सही भी है कि नहीं। The weather was frightfully hot. और जो यहाँ का मौसम है वो बहुत ज़्यादा गर्म है। जो इंग्लैंड का मौसम होता है वो ठंडा होता है, लेकिन इधर का मौसम बहुत ज़्यादा हॉट था। And a bout of dysentery kept him constantly on the trot. और उसको इधर आते डायरिया हो गया था जिसकी वजह से वो चक्कर पे चक्कर लगा रहा था। But in seven weeks it was done. उसके पास मैप भी पुराना है, उसके पास सारे रैकेट भी पुराने हैं और उसको डायरिया भी हो गया, लेकिन फिर भी सात जो वीक थे उसमें ये पार्टीशन का काम हो गया था। The fortunes decided a continent for better or worse divided. Partition की लाइन है वो लगा दी गई है और अब ये नहीं पता कि जो कॉन्टिनेंट को डिवाइड किया गया ये अब बेटर होगा कि वर्स होने जा रहा है। The next day he sailed for England where he could quickly forget. और अगले दिन क्या होता है कि वो इंग्लैंड चला जाता है, पार्टीशन का काम किया और साथ ही इंग्लैंड निकल गया।
और जहाँ पे जाके क्या होगा कि वो अपने केस के बारे में भूल जाएगा। वो एक लॉयर है, वो रोज़ाना केस लड़ता है तो अपने केस के बारे में भूल जाएगा। उसके लिए पाकिस्तान इंडिया की जो पार्टीशन है वो एक केस है बस। The case as a good liar must, मतलब एज ए गुड लायर उसको ये केस भूल जाना चाहिए। Return he would not afraid, और वो कभी वापस नहीं आएगा। उसको डर था कि as he told his club that he might get shot, और उसने अपने क्लब को बताया था कि अगर वो वापस आएगा तो उसको मार दिया जाएगा। वो भी जानता है कि उसने जो पार्टीशन की है इसका रिज़ल्ट क्या आया और अगर ये वापस आएगा तो इसको मार दिया जाएगा। इसका पहला थीम है वायलेंस। वायलेंस क्या था? वायलेंस एक्चुअली इस डिवीजन का नतीजा था। इसके नतीजे में तकरीबन 10 लाख लोग जो थे वो मारे गए थे और एक करोड़ बीस लाख लोगों ने माइग्रेशन की थी। And this is the largest mass migration in history. और मरने वाले लोगों में मुस्लिम, हिंदू और सिख सब लोग शामिल थे। british जो थे वो डिवीजन करके यहाँ से चले गए हैं और फिर सफ़र कर रहे हैं यहाँ के लोग। दूसरा थीम आता है सुपीरियॉरिटी। वो मैंने इस पोएम को डिस्कस करते हुए बता दिया था कि सुपीरियॉरिटी कैसे आई है। जो हमारी डिवीजन हो रही है हमारी, और फैसला कर रहे हैं बाहर से आके कोई लोग जो इस इस ज़मीन को जानते नहीं, यहाँ के लोगों को नहीं जानते, यहाँ के कल्चर कुछ भी नहीं जानते, और वो आके हमारी डिवीजन कर रहे हैं। और इसी डिवीजन के, इसी सुपीरियॉरिटी की वजह से वायलेंस हुआ था। तीसरा थीम है डिवीजन ट्रॉमा माइग्रेशन। और इसी डिवीजन की वजह से बहुत से लोगों ने माइग्रेशन की थी। मुस्लिम जो हैं वो इंडिया छोड़ के, अपने घर छोड़ के पाकिस्तान में आए थे, और जो हिंदू थे जिनके घर पाकिस्तान में थे, मतलब इस लैंड पे थे, वो पाकिस्तान छोड़ के तो इंडिया गए थे। बहुत से लोगों ने अपने घर बार छोड़ दिए।
एक्चुअली इस सारी पोएम में WH Auden criticise कर रहे हैं british के वे ऑफ डिवीजन को कि किस तरह जो है वो दूसरों की किस्मत जो है british डिसाइड कर रहे हैं और मुसलमान और हिंदू जो हैं वो उनकी ग़ुलामी कर रहे हैं। होप्स हो कि इस सिंपल सी पोएम की आपको समझ आ गई होगी। नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।